तो फ्रेंड्स, एक है मिस्टर शिवचरण चौधरी जो लिखते हैं कि सर AutoCAD में दया का सिंबल कैसे लाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको बता दूं कि ये यहाँ पे दया की नहीं dia की बात करें, यानी कि diameter की। तो सिंपली सबसे पहले आपको AutoCAD में टाइप करना है टी एंटर और स्क्रीन पे first point second point click करेंगे तो आपके सामने ये टेक्स्ट फॉर्मेटिंग का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। अगर आप इस तरह से नहीं कर सकते तो आप एम टी एंटर भी कर सकते हो और फिर से फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट। नेक्स्ट अभी सपोज कीजिए मुझे लिखना है यहाँ पे टेन dia, तो टेन एंटर करेंगे और यहाँ पे ये देखिए सिंबल के बटन पे आपको क्लिक करना है और सारे सिंबल्स आपके सामने आ जाएंगे। diameter पे क्लिक करके ओके कर देंगे। फिर से सपोज कीजिए मुझे लिखना है ट्वेंटी Degree सेंटीग्रेड, तो ट्वेंटी एंटर करेंगे, फिर से इस सिंबल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे Degree पे क्लिक करके सी ओके कर देंगे। अभी फ्रेंड्स कुछ लोग ये बोलेंगे कि हम दूसरे वर्क स्पेस में काम कर रहे हैं, अगर ये हमारा same to same text formatting का डायलॉग बॉक्स ओपन नहीं हुआ तब हम क्या करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे AutoCAD क्लासिक में वर्क कर रहा हूँ, तो एक बहुत ही शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बताऊंगा जिसमें आपको किसी भी वर्क स्पेस में अगर आप काम कर रहे हो तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सिंपली अगर मुझे यहाँ पे लिखना है six plus six is not equal to five, तो अब is not equal to का सिंबल हम यहाँ से लेके आएंगे, तो ये रहा not equal to का, बट मुझे यहाँ पे क्लिक नहीं करना है। तो अब हम किस तरह से जाएंगे, आपको राइट क्लिक करना है माउस से और यहाँ पे सिंबल पे क्लिक कर देना है। तो यार सारे सिंबल आपको यहाँ पे मिलेंगे और not equal to five के क्लिक करके ओके कर देंगे। तो इस तरह से भी आप अपने सारे सिंबल्स को एक्सेस कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके कमेंट में thanks लिखना मत भूलना।